ओम क्लीम कृष्णाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल purity of life में मैं नीलम शुक्ला आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सात जुलाई दो हज़ार चौबीस यानी कि रविवार के दिन रवि पुष्य योग का दुर्लभ संयोग आपको प्राप्त हो रहा है। नवरात्रि में इतना शुभ योग आपको प्राप्त होना एक वरदान की तरह है। ऐसे में अगर आपकी कोई भी मनोकामना है, चाहे धन प्राप्ति की हो, संतान प्राप्ति की हो, विवाह की हो, सरकारी नौकरी चाहते हो आप, या फिर मान सम्मान प्रतिष्ठा चाहते हो, आत्मविश्वास में वृद्धि चाहते हो, या फिर अपने जीवन में बुलंदियों को छूना चाहते हो, जैसे कि नौकरी में, व्यापार में, हर जगह सफलता पाना चाहते हो, तो उसके लिए बहुत ही अचूक उपाय और बहुत ही आसान उपाय आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। रवि पुष्य योग में अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो निश्चित ही आपकी कोई भी मनोकामना हो बहुत ही शीघ्र पूर्ण होती है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी जरूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि पुष्य नक्षत्र कब से कब तक है। देखिए, रवि पुष्य योग का प्रारंभ हो रहा है सात जुलाई को सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर और समाप्त हो रहा है आठ जुलाई को सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर। मतलब पूरे चौबीस घंटे का रवि पुष्य योग का दुर्लभ संयोग हमें प्राप्त हो रहा है, जो कि एक वरदान की तरह है, क्योंकि नवरात्रि में, गुप्त नवरात्रि में विशेषकर इस योग का हमें प्राप्त होना ही अपने आप में एक वरदान है। तो आज के दिन आपको सुबह जल्दी उठना है। उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाइए, स्नान कर लीजिए। स्नान करने के बाद भगवान सूर्यदेव को जल दीजिए। अच्छा, भगवान सूर्यदेव को जल देने के लिए जल के पात्र में आपको थोड़ा सा रोली अवश्य डालना है और अगर आपके पास लाल फूल हो तो वो भी आप डाल सकते हैं। फिर घर के मंदिर में विधि विधान से माँ दुर्गा की पूजा कीजिए, भगवान गणेश की पूजा कीजिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का यथासंभव जप कीजिए और फिर उसके बाद आपको ये उपाय करना है। अब बात करें एक विशेष उपाय की। देखिए, रवि पुष्य योग में जड़ का प्रयोग किया जाता है, पौधे की जड़ का प्रयोग किया जाता है, जो कि श्रेष्ठ प्रयोग माना जाता है। अब जैसे कि हम गुरु पुष्य योग में करते हैं केले की जड़ का उपाय, लेकिन रवि पुष्य योग में केले की जड़ नहीं, बिल्व वृक्ष की जड़ का उपाय करना है। आप सभी जानते हैं कि बिल्व के वृक्ष में माँ लक्ष्मी का वास होता है और भगवान भोलेनाथ को बिल्व का वृक्ष अत्यंत प्रिय है। बिल्व की पत्तियों से भगवान शिव की पूजा करने से मन चाही कामना पूर्ण हो जाती है। ऐसे में अगर हम बिल्व वृक्ष की जड़ का उपाय करते हैं तो इससे किसी भी प्रकार की आपकी कामना हो पूर्ण हो जाती है, क्योंकि बिल्व वृक्ष की जड़ धारण करने से माणिक्य के समान शुभ फल हमें प्राप्त होता है। लेकिन इस जड़ का भी प्रयोग जो किया जाता है इसका एक अलग ही तरीका होता है। अगर इसे सही तरीके से ना किया जाए तो इसका फल हमें प्राप्त नहीं होता है। ठीक है, तो करना क्या है आपको, देखिए, एक दिन पहले हमें जड़ को निमंत्रित करना होता है। तो जैसे कि रविवार को रवि पुष्य योग है, ऐसे में आप शनिवार के दिन ही थोड़ा सा जल, एक सिक्का, एक सुपारी लेकर जाइए, थोड़ा अक्षत लेकर जाइए और ये सभी चीज़ें बिल्व वृक्ष की जड़ में डाल दीजिए और वनस्पति देव से प्रार्थना कीजिए कि हे वनस्पति देव, हे वृक्ष देवता, कल रवि पुष्य योग में मैं आपकी जड़ थोड़ी सी अपने घर लेकर जाना चाहता हूँ या फिर जाना चाहती हूँ। इसके लिए आप मुझे आज्ञा दीजिए और मेरे कार्य को सिद्ध करने में आप मेरी मदद कीजिए। अब यहाँ पर एक आपको कार्य करना है, आपकी जो भी कामना है, जिस कामना के लिए आप जड़ लेकर आ रहे हैं, अपनी वो कामना आपको वहीं वृक्ष के नीचे वृक्ष देवता से कहना है। बिल्व वृक्ष एक देव वृक्ष है और देव वृक्षों के नीचे सभी देवी देवताओं का वास होता है। तो जब हम वृक्ष के नीचे बैठकर अपने मन की बात कहते हैं, अपनी प्रार्थना करते हैं, अपनी परेशानियां कहते हैं, तो बहुत जल्दी परेशानियों का समापन हो जाता है और हमारी कोई भी कामना हो, सभी देवी देवताओं के आशीर्वाद से बहुत शीघ्र वो पूर्ण हो जाती है। इसलिए अपने मन की कामना करते हुए वृक्ष देवता को निमंत्रण देकर आपको घर चले आना है। अब जैसे कि बहुत से भक्त ऐसे भी होंगे जो ये वीडियो रवि पुष्य योग में ही देखेंगे, तो उनका प्रश्न आता है कि हमने अभी वीडियो देखा, क्या हम अभी ये उपाय कर सकते हैं? देखिए, अगर आपने संध्या काल से पहले, मतलब रवि पुष्य योग में कल रविवार के दिन भी अगर आपने संध्या काल से पहले ये वीडियो देख लिया है, तब ऐसे में आप ये उपाय कर सकते हैं। मतलब उसी वक्त जब आप जड़ लेने जाते हैं तभी आप एक जल के पात्र को और सिक्का, सुपारी, अक्षत ये सभी चीज़ें लेकर जाइए, जड़ में डाल दीजिए, वृक्ष देवता से प्रार्थना कर लीजिए और लेकर आ सकते हैं। आपको इतना ध्यान रखना है कि सूर्यास्त होने के बाद किसी भी पौधे को स्पर्श नहीं किया जाता, उसके पत्ते नहीं तोड़े जाते या फिर जड़ नहीं ली जाती। इसलिए ये कार्य आपको दिन में ही करना है। अगर आप ये वीडियो आज देख रहे हैं तो रात में कभी भी आप निमंत्रण देकर आ सकते हैं, ठीक है। छूना नहीं है, सिर्फ जल देना है और प्रार्थना कर लेना है और प्रार्थना करके आ जाना है। फिर जड़ आप लेने कल सुबह जाएंगे और कल पूरे दिन यानी कि सात जुलाई को पूरे ही दिन रवि पुष्य योग रहेगा, तो आप पूरे दिन में कभी भी जड़ लेकर आ सकते हैं। पौधे की जड़ लेने जाने से पहले आपको स्नान करना है। स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करना है। फिर अपने घर के मंदिर में एक शुद्ध घी का दीपक जला दीजिए और फिर आप कोई भी लकड़ी इत्यादि लेकर आपको जाना है। थोड़ी सी पैनी लकड़ी चाहिए आपको, जैसे कि थोड़ी धारदार लकड़ी ले लीजिए। लकड़ी से ही आपको मिट्टी थोड़ी सी खोदकर और नीचे से आपको जड़ लेकर आ जाना है। इतना ध्यान रखिए कि जब हम कोई भी प्रयोग करने के लिए जड़ लेते हैं तो पौधे में चाकू, छुरी या फिर कोई भी लोहे की वस्तु का प्रयोग नहीं करते हैं। तो लकड़ी लेकर जाइए, नुकीली सी लकड़ी लेकर, और पौधे की जड़ में थोड़ा पानी डाल देते हैं तो पानी से उस जगह पर आप आराम से खोद पाएंगे और थोड़ी सी जड़ आपको लेनी है, लेकर फिर आपको घर आना है। तो जड़ लाने के लिए आपको एक लाल कपड़ा लेकर जाना है, उसी में आपको जड़ रखकर और फिर घर लेकर आ जाना है। रास्ते में किसी से भी बात नहीं करना है, बिल्कुल भी टोका टाकी नहीं होनी चाहिए और किसी के घर भी नहीं जाना है। ऐसा नहीं कि बीच में किसी का घर आ गया तो वहाँ थोड़ी देर बैठ गए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अपने घर से सीधा आपको वृक्ष के पास जाना है और वृक्ष के पास से सीधा आपको अपने घर आना है। बीच में आप नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय इस प्रकार से मंत्र जप करते हुए आप चले जाइए। अगर संभव हो तो एक दीपक लेकर जाइए और वृक्ष के पास दीपक जला दीजिए, पूजा कर लीजिए धूप दीप दिखाकर और प्रार्थना करके, और फिर आप अपने घर में जड़ लेकर आ जाइए। आपने दीपक अपने घर के मंदिर में जला रखा है, आप हाथ पांव धोकर मंदिर में आसन पर बैठकर आपको एक पात्र में उस जड़ को धो लेना है। पहले तो गंगा जल से थोड़े से पंचामृत के छींटे दे दीजिए। उसके बाद शुद्ध जल से उसे धोकर साफ करके, मतलब एक साफ कपड़े से उसे सुखा लीजिए। और इसके बाद अपने घर के मंदिर में जो भी देवी देवता विराजित हैं उनके सामने ही लाल कपड़े पर आपको इसे रख देना है। आप पंचोपचार विधि से धूप दीप से आप इसका पूजन कर लीजिए और फिर वहीं बैठकर रुद्राक्ष की माला से एक सौ आठ बार आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करना है। देखिए, वैसे अगर आपके पास समय हो तो कम से कम पाँच माला या फिर ग्यारह माला भी इस मंत्र का जप कर सकते हैं। अगर आपके पास बहुत कम समय है तब आप कम से कम एक सौ आठ बार तो ज़रूर जप लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, देखिए अगर आप अपने हाथ में पहनना चाहते हैं तो दाहिने हाथ में एक लाल कपड़े में बांधकर इसे पहन सकते हैं, धारण कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपने गले में भी धारण कर सकते हैं। अगर आपका सूर्य कमज़ोर है, आत्मविश्वास की कमी है, शिक्षा में सफलता नहीं मिल पा रही है या फिर जीवन में सफलता नहीं मिल पा रही है, तो ऐसी अवस्था में आपको इसे धारण करना चाहिए अपने गले में या फिर दाहिने हाथ में। आप चाहें तो तांबे की ताबीज में भी इसे भरकर और पहन सकते हैं। लेकिन अगर आप धन के लिए ये उपाय कर रहे हैं तो पूजा करने के बाद लाल कपड़े में बांधकर और एक चांदी के सिक्के को भी साथ में बांध लीजिए और इसे अपने घर की तिजोरी में या फिर व्यापारिक स्थल पर गले में रख सकते हैं या फिर चाहें तो अपने पर्स में भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आप पर्स में रखते हैं तो आपको शुद्धता का ध्यान रखना है, ठीक है। मतलब गंदे हाथों से, जूठे हाथों से या फिर आप नॉनवेज खाते हैं तो ऐसी अवस्था में आपको पर्स में इसे नहीं रखना है। फिर घर की तिजोरी में, लॉकर में इसे रख दीजिए। आज रवि पुष्य योग में ये उपाय कर लेने मात्र से आपके जीवन की बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। अगर आपको संतान प्राप्ति की कामना है तो भी पूर्ण होती है। मतलब बिल्व का वृक्ष धारण करने से भगवान सूर्यदेव की कृपा मिलती है और भगवान सूर्यदेव की कृपा से संतान प्राप्ति यानी कि वंश वृद्धि होती है। अगर आप बीमार हैं तो भी आप धारण करते हैं तो आपको बीमारियों से मुक्ति मिल जाती है। अब जैसे कई भक्तों के प्रश्न आते हैं कि क्या हम ज़्यादा मात्रा में जड़ लेकर आ सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ला सकते हैं। आप थोड़ी ज़्यादा मात्रा में भी जड़ लेकर आ सकते हैं, थोड़ा बड़ा जड़ लेकर आ जाइए और इसे आप धारण भी कर सकते हैं, चाहे तो अपने घर में तिजोरी में भी रख सकते हैं। एक से अधिक लोग भी धारण करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये उपाय आपको करना है सात जुलाई दो हज़ार चौबीस यानी कि रविवार के दिन। इसी दिन आपको जड़ लेकर आना है और फिर इसी दिन पूजा करने के बाद आप इसे धारण कर सकते हैं या फिर अपने घर में लॉकर में, तिजोरी में आप रख सकते हैं। रवि पुष्य योग में खरीदारी भी की जाती है। आप चाहें तो कोई भी खरीदारी कर सकते हैं। महंगी धातुएं खरीदी जा सकती हैं। आप चाहें तो गाड़ी खरीदना चाहें तो गाड़ी भी खरीद सकते हैं, घर भी खरीद सकते हैं। आज के दिन प्रॉपर्टी खरीदना शुभ माना जाता है। आप घर लेना चाहते हो या फिर ज़मीन लेना चाहते हो, बिल्कुल ले सकते हैं। सोना, चांदी, महंगी धातुएं खरीदी जा सकती हैं। वस्त्र इत्यादि भी खरीदे जा सकते हैं। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।